बहुत सारी कंपनियाँ ऐसी होती हैं जो अपनी उम्मीदों पर बिल्कुल भी खरा नहीं उतरती हैं। ऐसे ही एक कंपनी है जिसका नाम है Fusion micro finance. इसका चार्ट अगर मैं जितने और दिन का बढ़ाता जाऊँगा तो आप देखिए कि इसमें गिरावट ही दिखती जाती है। देखिए, अगर मैं इसमें पाँच दिन का देखता हूँ तभी इसमें गिरावट है, अगर अगर मैं इसको एक महीने में देखता हूँ तभी इसमें गिरावट है, और अगर मैं इसको छः महीने का देखता हूँ तब भी इसमें गिरावट है। यानी कि किसी लेवल पे ये शेयर जो है रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। देखिए कहाँ से कहाँ आ चुका है। तो ऐसी कंपनियों के फंडामेंटल्स जब भी लिस्ट होती है तब तो बड़े अच्छे दिखते हैं, लेकिन दो तीन चार क्वार्टर बाद ही इनकी पोलें जो है खुलने लगती है ऐसी कंपनियों की। अब देखिए इसने जो हाई बनाया कितने का बनाया, लगभग चार सौ पंचानवे का छः महीने में हाई बनाया था, और अगर एक साल की बात करें तो इसने लगभग छः सौ पचपन रुपये का हाई बनाया था। छः सौ पचपन रुपये से पिछले छः महीने से, पिछले साल भर से गिरता ही जा रहा है शेयर, और देखिए लगभग सत्तर इकहत्तर चौहत्तर परसेंट गिर चुका है अपने हाई से। तो बताइए ऐसे शेयर्स में अगर कोई फंसा है तो उसके लिए क्या करे। और इसके लिए एक बड़ी न्यूज़ आई है, ठीक है, एक बड़ी खबर आई है इसके लिए। कुछ जो ब्रोकरेज फर्म है उन्होंने इसके लिए बड़ा अनाउंसमेंट दिया है। सबसे पहले देखिए इसका चार्ट देख लेते हैं। इसने पिछले छः महीने में लगभग चौंसठ परसेंट और पिछले एक साल में लगभग इकहत्तर परसेंट की गिरावट दर्ज कर की है शेयर ने, ठीक है। अब देखिए इसमें खबर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए एक जो कंपनी है ये अपना मनी कंट्रोल की जो न्यूज है उसमें एक खबर छपी हुई है इनके बारे में, जिसमें उन्होंने दिया हुआ है कि कर चुकाने में काफ़ी मुश्किल का सामना कर रही फ्यूजन फाइनेंस ऑडिटर ने किया खुलासा। तो अगर इसमें कोई इन्वेस्ट कर चुका है या फिर करने वाला है या फिर करने के बारे में सोच रहा है तो उसके लिए ये खबर पढ़ना बहुत जरूरी है कि वारबर्ग पिंकस की अगुवाई वाली कंपनी Fusion micro finance ने सितंबर तिमाही में 305 करोड़ रुपए का नुकसान घोषित किया। बताइए 305 करोड़ रुपए का इन्होंने लॉस घोषित किया है इस तिमाही में, तो ये बहुत बड़ा लॉस है, ठीक है। लॉस घोषित किया है जबकि इन इसके वैधानिक auditor Deloitte Deloitte Hansing and sales ने अपने लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट में कहा है कि इस बात को लेकर संदेह है कि भविष्य में कंपनी की वित्तीय स्थिति ठीक रहेगी। यानी कि इनको इसमें भी संदेह है कि कंपनी की जो वित्तीय स्थिति है वो आगे जाकर के ठीक रहेगी कि नहीं रहेगी। तो इसके लिए ये बड़ी खबर आ रही है। देखिए वित्तीय स्थिति के बारे में भी इन लोगों को डाउट है, जो इनके ऑडिटर है उनको, और जो इनका जो टोटल जो इनका लोन है वो पाँच हज़ार छः सौ अठारह करोड़ के आसपास का हो गया है। और अगर जो इनके लैंडर्स हैं अगर वो तुरंत जो है कि अपने पैसे मांगते हैं तो इनके लिए बड़ी दिक्कत का सामना ये कंपनी कर सकती है। तो देखिए ऐसी कंपनियां होती हैं जो लोन लेकर के आगे काम करती हैं, लेकिन अगर ऐसी माइक्रो फाइनेंस कंपनियां हैं, हालांकि इसका जो बिजनेस है वो छोटे लैंडर्स ही, मतलब ये जो उधार देती है लोगों को, छोटे मोटे लोन उधार देती है ये कंपनी, बहुत ज़्यादा बड़े लोन उधार नहीं देती है और ज़्यादा बड़ा जो है कि एक ही कस्टमर को सारा पैसा नहीं देती है। लेकिन फिर भी देखिए जिस कंपनी को प्रॉफिट पिछले पिछले तीन चार तिमाही में यहाँ पर देखिए अच्छा खासा आ रहा था, वन थर्टी थ्री करोड़ का देखिए यहाँ पर प्रॉफिट आ रहा है इसका, जो कि पिछले महीने में आया है, ठीक है। और इसके बाद एकदम से इस कंपनी में ऐसा क्या हो गया है कि one thirty three crore, one twenty six, one twenty six, और एकदम से ऐसा क्या हुआ कि लॉसेज आने लगे। वो थर्टी सिक्स करोड़ का, थ्री जीरो फाइव करोड़ का, तीन सौ पाँच करोड़ का प्रॉफिट पिछले छः महीने में, मतलब दो ही क्वार्टर में तीन सौ छः करोड़ का प्रॉफिट आ गया। यानी कि जितना पिछले चार पाँच क्वार्टर में मिलकर के इन्होंने प्रॉफिट नहीं किया उतना एक ही क्वार्टर में इन्होंने लॉस कर दिया। तो मैनेजमेंट को थोड़ा सा समझना चाहिए कि एकदम से इतना लॉस कैसे हो जाता है। और अगर कोई भी बंदा इस लालच में है कि नहीं ऐसे प्राइस कहाँ से 600-700 से सीधा एक सौ उनहत्तर पे आ गया तो यहाँ पर लगाना चाहिए, तो बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ हुई हैं जिनके शेयर प्राइस नीचे आए हैं। और जैसे अपना अगर बात करें तो जो फ्यूचर ग्रुप की कंपनियां थी, फ्यूचर कंज्यूमर वगैरह, जिन्होंने बाद में ये कहा कि हम हमारी डील होने वाली है, लोगों ने उसमें इन्वेस्ट किया और फिर से फंस गए और आज वो जो शेयर है दो तीन दो तीन रुपये पर ट्रेड कर रहा है। ठीक है, तो ऐसी कंपनियों के फाइनेंशियल जरूर पढ़ने चाहिए जहाँ पर हम इन्वेस्ट करते हैं और जहाँ पर हम इन्वेस्ट करना चाहते हैं, फाइनेंशियल्स पढ़ें और बाकी चीज़ें लालच में नहीं कि ये शेयर अगर 600-700 से अगर सीधा 150 पर आ गया तो हमें ले ही लेना चाहिए, नहीं, इस एक दो क्वार्टर रुकना चाहिए, देखना चाहिए कि इसमें क्या प्रमोटर्स बोलते हैं अगले क्वार्टर्स में, क्या उनका जो है कि प्लानिंग, उसके बाद से शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए, देख समझ के परख के हमारे अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहिए। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कमेंट, थैंक यू.